दोस्तों आज मैं आपका और एक नए वीडियो में स्वागत करता हूँ जैसे कि आप देखी सकते हो मेरे साइड में ये पैरेट फिश का टैंक है जिसका सेट अप मैंने किया हुआ है एक्चुली इसका सेट अप का वीडियो मैं कुछ कारण वस बना नहीं सका था इसलिए मैंने इसका सेट अप का वीडियो नहीं डाला था लेकिन मगर मैंने इस टैंक का एक वीडियो यूटूब टोरी और इंस्टाग्राम पे अपलोड किया था तब मुझे बहुत सारे सब्सक्राइबर और वीवर्स ने बोला था प्लीज आप इसका सेट अप का वीडियो कर कीजिए मगर सेट अप का वीडियो तो मैं कर नहीं सका परंतु मैं आपको आज इस टैंक के बारे में पूरी जानकरी देने वालो कि इसमें मैंने क्या-क्या यूज किया है इसका फिल्टरेशन कैसा है और जो पीछे आप स्टोन की वाल देख रहे वो है क्या इसके बारे में मैं आज आपको तोटल जानकरी दूंगा पैरेट फिश के बारे में तो चलिए देखी सकते हो यह है मेरा पैरेट फिश का टैंक अगर आपको पैरेट फिश रखनी है तो कम से कम डाई फिट लंबा टैंक लीजिए यह जो मेरा टैंक है यह तीन फिट लंबा है और एक बात का दहान रखिए अब जब भी पैरेट फिश का टैंक आपको सेट अप करना होगा तो फिल्टरेशन आपको स्ट्रॉंग चाहिए यह जो मेरा तीन फिट का टैंक है इसमें मैंने इन टैंक संप बनाए हुआ है अगर आपने मेरा पुराना इन टैंक का संप का वीडियो नहीं देखा होँगा तो मैं उपर आय बटन में उसकी लिंक देदूँगा वहाँ पर जाके आप देख सकते हो कि इन टैंक संप कैसा बनाना है उस संप का एक फाइदा यह होता है कि जितना भी फिल्टरेशन का मीडिया बोलिये या रिटन का पॉम बोलिये वो आपको टैंक के अंदर नहीं दिखेगा वो सब टैंक के पीछे ही रहेगा संप में और उसका और एक फाइदा यह है कि आपका फिल्टरेशन एकदम स्ट्रॉंग अच्छा और पानी भी क्लीर है तो मैं आपको पहले मेरा इन टैंक संप दिखाता हूँ मैंने उसमें क्या-क्या यूज किया हुआ है और वो टैंक में किस जगा पर मैंने बनाय उए हुआ है तो सबसे पहले था हम यह कवर तो आप कवर निकालेंगे परेट फिछ के टैंक को आपको टॉप कवर लगाना जरूरी है आप देखी सकते हूँ मैंने ग्लास का टॉप कवर लगाया हुआ है हम इसे निकलते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ, मेरा संक इसे के आप देखी सकते होंगे, यह है मेरा in tank sum जो tank के back side में बनाए हुआ है, उसके मैंने चार section किये हुए यहाँ पे tank का पानी अंदर आता है, जिसमें मैंने filter sponge लगाए हुआ है दुसरे में रेमेडाइस कंपनी के एक सेरा बोलके मीडिय आता है, वो मैंने डाला हुआ है अगर आपको वो लेना है, तो मैं उसकी link आपको नीचे description में देदूँगा वापे जाके आप इसे ले सकते हो, तिसरे section में मैंने heater लगाया हुआ है और ये आखरी वाले यानि चाउते section में return pump और ये return pipe जहाँ से पानी tank के अंदर आप पर्रेट फिश टैंक का पानी का temperature आपको 24 से 30 degree तक ही रखना है मेरी राय माने तो आप इसे 26 पे set कर दीजिए और winter के दिनों में वो 28 कर दीजिए अब आते इस setup के पास आपको पीछे rocks दिख रहे होंगे वो original rocks नहीं है वो थीडी background है जो fiber से बना हुआ है नीचे मेंने river rock रखे हुए है और वो जो sand है वो black sugar sand है आप parrot fish tank में कभी भी gravel sand का या stone का use मत कीजिए क्योंकि parrot fish को digging करने में मज़ा आता है और वो sand के साथ खेलती है इसलिए आप कोई भी swap sand या sugar sand ही use कीजिए ये मेरा मानना है और एक बात parrot fish tank में parrot को छुपने के लिए यानि hiding के लिए space बनाना बहुत ही ज़रूरी है हो सकते तो आप उसमें तूटे हुए flower pot बोलिए या woods बोलिए rocks बोलिए या जो artificial keos आते वो रखेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा उससे fish trace में भी नहीं आएंगी और उनको hide करने के लिए जगा भी मिलेगी और उनका color भी अच्छा होगा पानी का pH आप 6.5 से लेके 8 तक रखना चाहे साड़े 6 से कम pH रहा तो color dull भी हो सकता है कि आप देखी सकते होंगे यह जो मेरी एक parrot fish है इसका color dull हो गया था क्योंकि कुछ दिनों पहले मेरा मैंने जब pH चेक किया तो वह कम हो गया था और यह fish एक ही काफी dull हो गई थी जो अब धीरे धीरे उसका color bright होना शुरू हो गया है क्योंकि मैंने pH का level सही कर दिया उसके बाद light आप parrot fish tank के लिए जितने bright light रखोगे उतना उनके लिए अच्छा होंगा हो सके तो blue light आप यूजी मत कीजिए उससे क्या होता है parrot fish का color dull हो सकता है इसलिए आप white light यूज कीजिए और थोड़ी bright यूज कीजिए आप इसे चिकलेट का food दे सकते हो ब्राइन श्रिम दे सकते हो ब्लड वर्म्स दे सकते हो फ्लेक्स भी दे सकते हो मगर मेरी fish को hikari company का blood parrot प्लस बोलके food आता है वही देता हो उससे color भी अच्छे हो रहे है आप hikari का भी food दे सकते हो या कोई दुसरा food भी दे सकते हो और parrot fish को आप कभी भी planted tank में मत रखिए यानि जो live plant original plants का tank होता है उसमें कभी भी मत रखिए वो plants खा भी सकती है और पूरा आपका setup भी गड़ भी सकती है आपको plant लगा नहीं है तो artificial plant लगाई है जैसे मैंने जो 3D background है उसके side में corner में दो artificial plant लगाए हुए है अब आते cleaning के पास आपको कम से कम 15 दिन में एक बार 30% water change करना है water change करने के पहले glass अंदर से clean कर लीजिए और gravel cleaner से आप sand clean कर लीजिए और उसके बाद 30% water निकल लीजिए और नया water add कीजिए आप जब भी नया water add करोगे तो उसमें water conditioner डालना मत भूलिए और महिने में एक बार filter sponge clean करके वापिस यूज कीजिए या नया डालिए एक बात का ध्यान ये रखना water change और filter sponge clean करना ये दोनों एक टाइम मत कीजिए दोनों में कम से कम 2 या 3 दिन का gap रखिए उससे beneficial bacteria कम होने के chances कम होते यानि समझो आपने आज water change किया है तो कम से कम 2 दिन के बाद ही आफ filter clean कीजिए और filter clean करते वक्त ये बात मत भूलना कि आपको filter का spongy clean करना है आपको filter media ये कभी भी clean नहीं करना है ये आप clean करोगे तो beneficial bacteria कम होने के chances सबसे ज़्यादा रहते हैं तो आप कभी भी filter media कभी भी clean नहीं करना है आपको clean करना है तो सरी filter spongy clean मैंने जो आपको parrot fish के बारे में और parrot fish के tank के बारे में जो जानकरी दी है वो अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए, share कीजिए और comments कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद notification bell on करना मत भूलिए तो चलिए मिलते नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए आप मेरे tank का view एंजिए सब्सक्राइब करने के लिए और ऑईप में जानकरी प्रकाली खर चैनल का जानकरी के लिए और प्रत वाल में प्रत विए और के लिए. झाल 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 झाल